कोरोना वायरस की चेन टूटने का नाम नहीं ले रही है। हर दिन एक और जहां संक्रमित मिल रहे हैं, वहीं दूसरी ओर मरने वालों का सिलसिला भी जारी है। हालांकि एक्टिव केस कम होने से डॉक्टरों ने राहत की सांस ली है। फिलहाल ठंड बढ़ने के साथ ही सेकेंड वेव की संभावना के मद्देनजर प्रशासन द्वारा तैयारियां शुरू कर दी गई है।
इस बीच शनिवार को आठ मरीजों की मौत के साथ ही अब तक मरने वालों की संख्या कुल तीन हजार चार सौ चौसठ हो गई। शनिवार को जिले में कुल चार हजार दो सौ बयासी लोगों की जांच की गई। इसमें एक सौ उनसठ लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। हालांकि यह आंकड़ा पिछले कुछ महीनों में सबसे कम है। प्रशासन ने सेकेंड वेव के मद्देनजर तैयारियां शुरू कर दी है। हाईकोर्ट के आदेश के बाद मेडिकल में और 400 नए बेड तैयार किए जा रहे हैं। एम्स में भी बेड बढ़ाने का काम शुरू हो गया है। डॉक्टरों का कहना है कि इस नवंबर से ही ठंड शुरू हो गई है। यही वजह है कि सर्दी जुकाम के मरीज बढ़ सकते हैं। इस हालत में स्वास्थ्य को लेकर जरा सी भी लापरवाही भारी पड़ सकती है।